नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा knitting पैटर्न लेकर आई हूँ, जिसे आप अपने ladies cardigan, gents sweater, बच्चों के स्वेटर किसी पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बनाने में बहुत ही आसान सा पैटर्न है और देखने में लुक वाइज बहुत ही सुंदर बनकर आता है। तो इसके लिए देखें, हमें कास्ट ऑन करने हैं मल्टीपल ऑफ इलेवन स्टिचेस, यानी ग्यारह से गुणा करते हुए हमने फंदे लेने हैं। ग्यारह प्लस ग्यारह प्लस ग्यारह इस तरह से फंदे लेंगे और चार फंदे हमारे एक्स्ट्रा होंगे, दो गैपिंग के लिए और दो हमारे एज स्टिच होंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने डिमॉन्स्ट्रेशन के लिए नीडल पे छब्बीस फंदे डाले हैं। बाईस फंदे हमारे डिज़ाइन के हैं और चार फंदे एक्स्ट्रा हैं। उल्टी तरफ से उल्टे फंदों से सिलाई मैंने एक बना ली है और उसके बाद हम सीधे तरफ से इस पैटर्न को स्टार्ट करेंगे। आपने भी पहले बॉर्डर बना लेना है और बॉर्डर के बाद सीधे तरफ से राइट साइड से इस पैटर्न को हम स्टार्ट करेंगे। तो चलिए फिर इस पैटर्न को बनाने को शुरू करते हैं हम। रो वन है हमारी राइट साइड से, पहला फंदा एजिंग का हम स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करके एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, दो फंदे हम सीधे बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे उल्टे बनेंगे। ये देखें, ये हमारा ग्यारह फंदों पे पैटर्न बन गया। ये देखिए, इसको छोड़ के दो, चार, छः, आठ, दस और एक ग्यारह। अब जो ग्यारह फंदों पे पैटर्न है, उसके बाद दो फंदे जो हमारे एक्स्ट्रा हैं वो हमने बीच में रखने हैं इस तरह से। तो इन दोनों फंदों को हम सीधा बनाएंगे। ये दो फंदे जो हैं इनकी हम केबल डालेंगे, तो ये दो फंदे बीच में रखने हैं एक्स्ट्रा। अब अगले ग्यारह फंदों पे रिपीट पैटर्न चलेगा, जैसे हमने स्टार्टिंग में बनाए दो फंदे उल्टे, सेम वही बनाएंगे फिर से। देखिए, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, और दो फंदे उल्टे। तो ये फिर से हमने ग्यारह फंदों पे रिपीट पैटर्न डाला। उसके बाद लास्ट एजिंग का फंदा हमारा सीधा बनेगा राइट साइड से। रो वन राइट साइड देखिए हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम आगे हैं उल्टी तरफ और ये हमारे पैटर्न की सेकंड रो है रॉन्ग साइड से। अब देखिए पहला फंदा एजिंग का स्लिप करेंगे, उसके बाद जो जैसा फंदा दिखेगा वैसे बनाएंगे। अब जो सीधे दिख रहे हैं फंदे तो मैं इस दोनों को सीधा बुनूंगी। आगे उल्टे दिख रहे हैं तो मैं इनको उल्टा बनाऊंगी। तो आपको उल्टी तरफ से निट ऑन निट स्टिच करना है और पर्ल ऑन पर्ल स्टिच करना है, मतलब सीधे फंदे को सीधा बुन लेना है और जो उल्टा दिखाई देगा उसको उल्टा बुन लेंगे। रिटर्न इंस्ट्रक्शन की एब्रीविएशन आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहाँ से देख लीजिएगा। उल्टी तरफ से हमने सभी फंदे इस तरह से बनाते हुए अपनी रो को कंप्लीट कर लेना है। सीधे पे सीधे फंदे को बुनेंगे और उल्टे पे उल्टे फंदों की बुनाई होगी। लास्ट हमारा एजिंग का फंदा उल्टा रहेगा तो इसको उल्टा बुन लेंगे। तो रो टू रॉन्ग साइड से हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम आगे हैं सीधी तरफ और ये हमारे पैटर्न की रो थ्री है राइट साइड से। पहला फंदा एजिंग का स्लिप करेंगे। अब देखिए ग्यारह फंदों पे रिपीट पैटर्न चलेगा। दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे और दो फंदे उल्टे। तो ये हमारे ग्यारह फंदे हो गए। अब जो ये दो फंदे एक्स्ट्रा हैं इनको हम सीधा बना लेंगे और अगले ग्यारह फंदों पे सेम रिपीट पैटर्न चलेगा। तो आपने इन्हीं ग्यारह फंदों को, इसी पैटर्न को ग्यारह ग्यारह फंदों पे रिपीट करते हुए जाना है। आपकी नीडल पे जितने भी स्टिचेस होंगे। तो row three right side purl two, knit two, purl one, knit one, purl one, knit two and purl two.
दो फंदे ये उल्टे बनेंगे और लास्ट एजिंग का फंदा हमारा सीधा रहेगा सीधी तरफ से। तो रो थ्री राइट साइड देखिए हमने कंप्लीट कर ली है। अब हम आगे हैं उल्टी तरफ, रॉन्ग साइड से हमारे पैटर्न की रो फोर है। पहला फंदा स्लिप करने के बाद जो जैसा फंदा दिखेगा वैसा बुनते हुए रॉन्ग साइड से हम जाएंगे। तो ये सीधे दिखे, दो सीधे बना लिए। अब जो आगे उल्टे दिख रहे हैं तो इनको हम उल्टा बुन लेंगे। तो ऐसे ही हमने सीधे पे सीधा, उल्टे पे उल्टा फंदा बनाते हुए अपनी रो फोर रॉन्ग साइड से कंप्लीट कर लेनी है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपने इस पैटर्न को किस प्रोजेक्ट में इस्तेमाल किया और अपने फ्रेंड्स के साथ इस पैटर्न को शेयर ज़रूर करिएगा। अब ये अगले दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे। आगे ये दो सीधे फंदे दिख रहे हैं तो इनको सीधा बुनेंगे और लास्ट एजिंग का फंदा हमारा उल्टा बनेगा रॉन्ग साइड से। तो रो फोर रॉन्ग साइड से हमने कंप्लीट कर ली है। अब हम आगे हैं सीधी तरफ। अब ये देखें रो फाइव आएगी, इसको हमने अब ये दो सीधे फंदे हैं और इस तरह से ये देखिए ये हमारे पास दो पैटर्न है। एक ये पैटर्न है, इसको हमने इस इधर से लूप से लगा के बनाना है, इसमें केबल बनेगी और ये आगे सेम फिर से पैटर्न रिपीट होगा। तो चलिए इसको पैटर्न को बनाते हैं। अब हमारी ये रो फाइव है राइट साइड से। देखिए पहला फंदा स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे बना लेंगे, पर्ल टू स्टिचेस। अब ये देखिए ये जो बीच में एक सीधा फंदा हमने रखा था इसके बिल्कुल नीचे जाएंगे हम। ये देखिए लास्ट स्टिचेस इस तरह से देखें एक दो तीन चार और ये बिल्कुल लास्ट में स्टार्टिंग में यहाँ से हमने लूप निकालनी है। बड़े आराम से लूप को निकालेंगे। ये देखें इस तरह से खींचेंगे इसको और इसको लेफ़्ट नीडल पे चढ़ाएंगे यूँ करके, और इन दो फंदों को इकट्ठा हम दो का एक करेंगे फ्रॉम बैक लूप इस तरह से। अब आगे फिर से एक सीधा फंदा है, उसके लिए फिर से सेम प्लेस से लूप निकालेंगे यूँ करके लेफ़्ट नीडल पे चढ़ाएंगे, दो फंदों को फिर से एक करेंगे फ्रॉम बैक लूप इस तरह से। तो ये हो गया। अब देखिए धागा अपनी तरफ करेंगे, अगला फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर अगला फंदा सीधा बुनेंगे, फिर उल्टा, धागा पीछे करेंगे। अब ये देखें आगे दो फंदे आगे हमारे सीधे, तो इनको सेम हमने यहाँ से लूप्स निकालनी है। सेम प्लेस से एक लूप निकालेंगे पहले, लेफ़्ट नीडल पे इस तरह से चढ़ा के दो फंदों का एक फंदा करेंगे। ये जो लूप वाला धागा है इसको लूज़ रखेंगे, बिल्कुल टाइट नहीं करना इसको, नहीं तो हमारा जो डिज़ाइन है वो टाइट बन जाएगा, खींचता हुआ दिखेगा, तो इसलिए इसको लूज़ रखेंगे। सेम प्लेस से एक और लूप निकालेंगे, उसको लेफ़्ट नीडल पे ले जाएंगे यूँ करके और दो का एक करेंगे फ्रॉम बैक लूप। तो यहाँ से हमने देखें चार लूप्स निकाली, दो राइट की तरफ ले गए और दो लेफ़्ट की तरफ ले गए। आगे हमारे पास दो फंदे उल्टे बनेंगे। अब देखें ये हमारा ग्यारह फंदों का पैटर्न हो गया। बीच के ये दो फंदे हैं इसको हमने ट्विस्ट करना है यूँ करके, पिछला फंदा आगे और अगला फंदा पीछे, दोनों को ट्विस्ट करेंगे और उसके बाद दोनों को एक एक करके हमने सीधा बुन लेना है। तो एक्चुअली ये दो फंदों की केबल बन गई यहाँ पे, इस तरह से किया इसको। उसके बाद अगले ग्यारह फंदों पे सेम रिपीट पैटर्न चलेगा जो हमने स्टार्टिंग में बनाया, दो फंदे उल्टे बनाए। अब ये देखें ये दो इस तरफ हैं सीधे फंदे, दो इस तरफ हैं, सेंटर वाले एक सीधे फंदे से नीचे जाएंगे और वहाँ से हमने लूप निकाल के इस तरह से सेम उसको बनाएंगे। यहाँ से एक लूप निकालेंगे, लेफ़्ट नीडल पे लेंगे, दो का एक करेंगे फ्रॉम बैक लूप, फिर सेम प्लेस से एक और नीडल निका लूप निकालेंगे और फिर दो का एक करेंगे फ्रॉम बैक लूप। दो हो गई। उसके बाद हमने एक फंदा उल्टा बनाना है, एक फंदा सीधा बुनना है, एक फंदा उल्टा। अब अगले दो फंदे हैं ये हमने फिर से लूप के साथ बनाने हैं, तो लूप वहीं से निकलेगी सेम प्लेस से। सेम प्लेस से हमने लूप निकाली है इस तरह से बड़े आराम से। लेफ़्ट नीडल पे ले जाएंगे इस लूप को इस तरह से और दो का एक करेंगे फ्रॉम बैक लूप। एक और लूप निकालेंगे नेक्स्ट फंदे के लिए, सेम जगह से एक और लूप निकालेंगे।
लेफ़्ट नीडल पे ले जाएंगे और इन दो फंदों को, जो सीधा फंदा है उसके साथ लूप को इस तरह से दो का एक कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने फिर से चार लूप्स निकाली, दो राइट की तरफ गई और दो लेफ़्ट की तरफ। लास्ट के दो फंदे हैं ये उल्टे बनेंगे और लास्ट एजिंग का फंदा हमारा सीधा बनेगा राइट साइड से। तो रो फाइव राइट साइड से हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम आगे हैं उल्टी तरफ और ये हमारे पैटर्न की रो सिक्स है। पहला फंदा स्लिप करने के बाद जो जैसा फंदा दिखेगा उसको वैसे बनाते हुए अपनी रो सिक्स को कंप्लीट करेंगे। तो जो सीधा फंदा है उसको सीधा बुनेंगे, जो उल्टा है उसे उल्टा बनाते हुए अपनी रो को कंप्लीट करना है हमें। ये आगे दो उल्टे फंदे दिख रहे हैं तो इन दोनों को हम उल्टा बना लेंगे। ये सीधे दिख रहे हैं तो इनको हम सीधा बनाएंगे। तो उल्टी तरफ से हमने knit on knit stitch and purl on purl stitch करते हुए अपनी रो को कंप्लीट कर लेना है। तो रो सिक्स रॉन्ग साइड से हमारी कंप्लीट हो गई है। अब ये देखें हमारी ये छः ही रोज़ का पैटर्न है। तो छः सिलाइयों के बाद इस तरह से ये पैटर्न बनकर आया है। आपने अब यही छः सिलाइयों को बार बार रिपीट करते हुए जाना है। आपको जितने अपने प्रोजेक्ट में लेंथ चाहिए। बीच में देखिए केबल बनी है और ग्यारह ग्यारह फंदों से हमारा ये डिज़ाइन बना है। बैक साइड से देखिए इस तरह से दिख रहा है और फ्रंट से इस तरह से। ज़्यादा फंदों पे देखिए मैंने इसको बनाया हुआ है तो ये इस तरह से बनकर आएगा। बहुत ही प्यारा, बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन है, बनाने में बहुत ही आसान सा पैटर्न है। छः छः सिलाइयों को आपने रिपीट करना है और दोनों तरफ से देखिए कितना सुंदर लग रहा है। ये रॉन्ग साइड से दिख रहा है उल्टी तरफ से और ये सीधी तरफ से इस तरह से आया है। तो इस पैटर्न को आप ladies cardigan, jacket, sweater, girls tops, baby cardigan, gents sweater, half Koti, half sweater, किसी पे भी आप इसको बना सकते हैं। कैप्स, मफलर, शॉल, बहुत ही प्यारा ये डिज़ाइन उस पर भी बनकर आएगा। तो अपनी मनपसंद रंग में इसको ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये प्यारा सा पैटर्न कैसा लगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली एक नई और वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।